जय हिंद। आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे कि कैसे एम एस Excel में रो और कॉलम्स को पता कर सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका है रो और कॉलम्स को पता करने का, कितना रो होता है और कितना कॉलम होता है। तो उसको जानने के लिए सिंपली हम लोग क्या करते हैं कि ये जो माउस का पॉइंटर है इसको जस्ट यहाँ पर ये कॉर्नर में लेकर जाते हैं और यहाँ पर क्लिक करते हैं। जैसे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर रो जो है कुछ इस तरह से है, दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर और कॉलम है सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी, कुछ इस तरह से यहाँ पर शो करता है। अगर आप जानना चाहते हैं कि लास्ट में वन टू थ्री जैसे है, यहाँ पर सीरियली दिख रहा है, कुछ इस तरह से रो है। अगर आप लास्ट रो में अगर जाना जाना चाहते हैं तो उसके लिए सिंपली कीबोर्ड में एक शॉर्टकट की होता है कंट्रोल और ये ये डाउन एरो वाला की को प्रेस करना होता है। जैसे कंट्रोल और डाउन एरो की, जैसे डाउन एरो की पर प्रेस करते हैं तो आप यहाँ पर लास्ट में पहुँच जाते हैं। लास्ट वाला जो रो होता है कुछ इस तरह से यहाँ पर लास्ट रो पर पहुँच जाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर ये रो है। अगर आप फिर से स्टार्टिंग में जाना है, यानी कि बिगिनिंग में जाना है आपको इस रो का, तो आपको कंट्रोल और ये अप अपनी अप एरो की प्रेस करना होगा। जैसे आप एरो की प्रेस करते हैं तो यहाँ पर देखिए शुरुआत में आ जाते हैं, यानी स्टार्टिंग में आ जाते हैं। अगर आप देखेंगे कि कॉलम कितना है तो कॉलम सोलह हज़ार कुछ इस तरह से था, सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी कॉलम है। तो कॉलम अगर आप पता करना चाहते हैं कि लास्ट का कॉलम का लास्ट में अगर जाना जाना चाहते हैं तो उसमें भी कंट्रोल और ये आपको राइट साइड वाला एरो की प्रेस करना होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये लास्ट तक पहुँच जाते हैं। ये ए बी सी डी के फॉर्म में होता है कॉलम, और अगर बिगिनिंग में आना है तो फिर इस तरह से राइट और लेफ्ट के मदद से हम लोग आ, मतलब लास्ट में जा सकते हैं, फिर वो बिगिनिंग में आ सकते हैं। तो कुछ इस तरह से हम लोग पता कर सकते हैं कि कितने रो है और कितने कॉलम है Excel में। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तब तक के लिए बाय।